Hello friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अपने घर में खुश होंगे। मैं भी बहुत खुश हूँ। हम्म तीजों पे इतना कुछ खा चुके हो, इतना ज़्यादा, उसके बाद किससे उम्मीद करते हो मैम ही सब कुछ बता दे, है ना? होता है, यही होता है, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है तो सब कुछ मैम ही करेगी। अगर मैम के भरोसे चलते तो आपकी थाली में इतने घेवर, फिरनी या मिठाइयाँ नहीं आती। मैंने आपको पहले ही बोला था, फंक्शंस आते रहते हैं, फंक्शंस होते हैं जिसमें हम अपने आप को प्रिटी फील करें, ना कि अपने आप को फैट गेन करें। अब जो हो गया सो हो गया, आगे बहुत ज़्यादा फंक्शंस आने वाले हैं। वो एक कहावत है ना, तीज भोगी बीज, तो यहाँ से गलती कर चुके हो, आगे ये गलती मत करना। तो जो हम खा चुके हैं, जो हमने अपनी बॉडी को एक्स्ट्रा फैट हमने अपनी बॉडी में डाल चुके हैं, उसको हम कैसे दूर करें? सॉल्यूशन एक ही है, टिप एक ही है, डिटॉक्स your body. अब ये डिटॉक्स your body क्या होता है, मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ। Clean your body. जैसे हमारे घर में बहुत ज़्यादा कचरा आ जाता है, कुछ आता है, हम क्या करते हैं, सफाई करते हैं ना, और वो जो कचरा, एक्स्ट्रा कचरा होता है उसको निकाल देते हैं। हमारा घर कितना फ्रेश फील होता है उस दिन हमें। ऐसे ही हमें अपनी बॉडी को करना होगा, क्लीन your body. उसके लिए आपने क्या करना है, salt free day. Salt free day में क्या करना है, eat whatever you want. It doesn't mean कि डीप फ्राई कुछ खा रहे हो या कुछ खा रहे हो, whatever in the sense कि घर का खाना, घर में बना हुआ खाना। और उसमें आप क्या है, आप दाल सब्जी खा सकते हो, रोटी खा सकते हो, आप खिचड़ी खा सकते हो, आप दलिया खा सकते हो, आप पंपकिन सूप ले सकते हो, आप लौकी का जूस ले सकते हो, नारियल पानी ले सकते हो। मतलब कुछ भी खाओ, लेकिन उसके अंदर नमक नहीं होना चाहिए। नहीं तो मतलब नहीं, एक चुटकी भी नहीं। You can't even believe कि आप जिस दिन सॉल्ट फ्री करते हो उससे एक दिन पहले अपना वेट चेक कीजिए और नेक्स्ट डे अपना वेट चेक कीजिए। आप यकीन करोगे, आ, किसी किसी के केस में ऐसा भी हुआ है कि वन के जी प्लस भी सॉल्ट फ्री करने के बाद हमारा लूज़ होता है। करके देखो फ्रेंड्स, बहुत फ़र्क पड़ता है। कुछ भी खाना पर सॉल्ट उसके अंदर नहीं होना चाहिए। ट्राई करो, करोगे तो होगा, नहीं करोगे तो नहीं होगा। मानती हूँ बी पी लो जिनको प्रॉब्लम है वो मत करो, वो वाटरिंग डे कर लो। मैं आपको वाटरिंग डे में बता चुकी हूँ कि वही खाना जिसमें आपको लिक्विड फॉर्म में आप अपने अंदर इंटेक करते हो, आपको चबाना ना पड़े, कुछ भी चीज़ हैवीनेस फील ना हो, उससे भी हमारी बॉडी डिटॉक्स होती है। पर सबसे ज़्यादा डिटॉक्स सॉल्ट फ्री डे पे होती है। आप जिस दिन सॉल्ट फ्री डे करते हो उससे नेक्स्ट डे आप देखना कि आप में कितना फ़र्क पड़ेगा। करके देखो फ्रेंड्स, बहुत फ़र्क पड़ता है। मेरे फ़र्क पड़ा है, आपको भी पक्का फ़र्क पड़ेगा। Have a nice day.